Hi everyone, this is Robin और आप सभी को मैं फिर से एक बार welcome करता हूं हमारे इस Bharat Ko Jano वाली सीरीज़ में। तो देखिए, पहले मैंने आपसे पिछले पार्ट में उड़ीसा के बारे में जाना था, उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपके या फिर पॉइंटर्स आपके एग्जाम से इंपॉर्टेंट बैठते हैं, मैंने कोशिश करी कि मैं आपको उस पार्ट में समझा पाऊँ। तो देखिए, कुछ लोगों के कमेंट्स भी आए थे कि मेरा pronunciation related to the state थोड़ा सा बैड था and they kind of commented in the comment section. But अगर आपको लगता है कि मेरे प्रोनाउंसिएशन उस स्टेट के हिसाब से उतने सटीक नहीं होते हैं तो प्लीज़ उसके लिए मुझे माफ़ करना। सो, मैं ट्राई करूँगा, बट अपनी तरफ से मैं कोशिश करूँ कि आपको अच्छे से अपने सेशन से जो भी इंपॉर्टेंट जानकारियाँ आपके SSC पॉइंट ऑफ व्यू से बनती हैं मैं उन्हें आपको देने की कोशिश करूँगा। यही मेरा पूरा आइडिया होगा, क्योंकि हर स्टेट से रिलेटेड किसी ना किसी चीज़ में आपके क्वेश्चंस बन ही जाते हैं। आप अगर माउंटेन रेंजेस की बात करें, आप आ, उनसे बनने वाले पड़ोसी देश या फिर राज्यों से रिलेटेड क्वेश्चंस देखेंगे, जी I tag आप देखेंगे, वहाँ की इंपॉर्टेंस, हिस्टोरिकल जो आपकी इंपॉर्टेंस है वो किस तरीके से रहती है, वो सभी चीज़ें हम अपने इस पार्ट में कोशिश करेंगे कि हम कवर करेंगे। ये कुछ मेरे बारे में जानकारी, हम स्टार्ट करेंगे अपने सेशन को without wasting a single second. तो चलिए हम स्टार्ट करेंगे knowing the state of West Bengal. तो देखिए, वेस्ट बंगाल की बात करूं तो ये आपका पोजीशन में आपका ईस्टर्न इंडिया का पार्ट है, जिसमें आपका ये हिमालयाज़ और बे ऑफ बंगाल के बीच में लाई करता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपकी हिमालय रेंजेस होती हैं, ये आपका बे ऑफ बंगाल है और इसी के बीच में आपका पड़ता है आपका ये स्टेट वेस्ट बंगाल। इसकी कैपिटल आप सभी को पता है कोलकाता है, जिसे पहले आप कलकत्ता के नाम से जानते थे। इसका आर्किटेक्चर और कल्चरल जो रेमिनेंस हैं यानी कि अवशेष हैं वो इस तरीके की इंपॉर्टेंस रखते हैं कि पास्ट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसे मिली। एज ईस्ट इंडिया कंपनी ने इसे अपना ट्रेडिंग पोस्ट भी बनाया और ब्रिटिश राज में इसे अपनी कैपिटल भी रखा। तो काफ़ी ज़्यादा हद तक हिस्टोरिकल और जो चीज़ें यहाँ से बनने की थी और किस तरीके से इसकी इंपॉर्टेंस रही, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वे में इन फैक्टर्स को हमें जानने की ज़रूरत पड़ ही जाती है। देखिए, सिटी की मैं बात करूँ कि इनका जो कॉलोनियल लैंडमार्क है वो इंक्लूड करता है आपकी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स को, जो कि अराउंड बीबीडी, जैसे कि आपका Bagh square, iconic Victoria memorial और एक ऐसा आपका ब्रिटेन का क्यून का डेडिकेटेड आपका मेमोरियल है जो कि मैंने बताया आइकॉनिक विक्टोरिया मेमोरियल। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ के कॉलोनियल लैंडमार्क्स हैं जो कि आपको यहाँ की हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से अवगत कराते हैं। तो इस स्टेट की एस्टेब्लिशमेंट और कुछ रियल फैक्ट्स जानने की कोशिश करते हैं तो 26 जनवरी 1950 में आपका ये स्टेट बनता है वेस्ट बंगाल। कैपिटल आपकी यहाँ की क्या है? कोलकाता है। लार्जेस्ट सिटी भी आपकी क्या है? कोलकाता है। डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर 23 डिस्ट्रिक्ट आपके इस स्टेट में आते हैं। गवर्नमेंट की बात करें तो आपकी अभी कौन है? टीएमसी। उसके बाद बॉडी की बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल यहाँ पर कार्यरत रहती है। करंट गवर्नर की मैं आपसे बात करता हूँ तो जगदीप धनखड़ यहाँ के आपके क्या हैं? करंट एक्टिंग गवर्नर हैं। चीफ मिनिस्टर की बात करूँगा तो ममता बनर्जी हैं, वो आपकी एआईटीसी हैं।
ठीक है, ओके, I don't know, आप एक बार गवर्नमेंट को क्लैरिफाई कर लीजिएगा, ठीक है। तो ममता बनर्जी आपकी यहाँ पर क्या है, चीफ मिनिस्टर हैं। अगर मैं लेजिस्लेटिव के बारे में बात करूँ तो लेजिस्लेटिव असेंबली में आपके 295 सीट्स आती हैं जो कि विधायकों के लिए अलोकेट होती हैं। यूनिकैमरल स्टेचर है ये आपका। लोकसभा में यहाँ से आपके 42 लोग जाते हैं, जबकि राज्यसभा में यहाँ का पार्टिसिपेशन है 60% इन दी राज्यसभा। हाई कोर्ट आपका है कलकत्ता हाई कोर्ट, और अगर मैं chief justice of the state high court की बात करूँ तो ये है आपके थोतल्ली बी राधाकृष्णन। देखिए माफ़ कीजिएगा अगर प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी सी गलती हो जाती है, तो ये आपके थोतल्ली थोतल बी राधाकृष्णन, याद रखेंगे, चीफ जस्टिस ऑफ कलकत्ता। ये आपका प्यारा सा मैप है जो कि आपका वेस्ट बंगाल का बताता है। तो आप भी देख सकते हैं, आप अगर यहाँ से बिलोंग करते हैं तो आपका स्टेट या फिर आई I mean mean, आपका जो भी आप जहाँ पर रहते हैं वो कहाँ पर आप बिलोंग करते हैं, तो स्टेट आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से इसके डिवीजन यहाँ पर किए गए हैं। तो देखिए निकनेम की बात करेंगे, अगर हम निकनेम के तौर पे जानें तो एग्जाम में यूजुअली क्वेश्चंस बन जाते हैं कि भाई इस नाम से हम किस शहर को जानते हैं। मैं आपसे कहता हूँ कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर राइस जो भारत में होता है वो आपका क्या होता है, इसी स्टेट में होता है। मैं उसके बाद एक आपको निकनेम देता हूँ, दैट इज़ आसानसोल। आसानसोल का अर्थ होता है लैंड ऑफ ब्लैक डायमंड, जिसे भी आपको निकनेम दिया जाता है वेस्ट बंगाल स्टेट को। अगर मैं दुर्गापुर की बात करूँ, सॉरी, देखिए ये जो होता है ना आपका आसानसोल, ये आपका वहाँ पर जगह है जिसे आप लैंड ऑफ ब्लैक डायमंड के नाम से जानते हैं, ठीक है। अगर मैं दुर्गापुर की बात करता हूँ तो इसे आपका रोर ऑफ इंडिया बोला जाता है दुर्गापुर को। अगर मैं कोलकाता से दिए जाने वाले जो निकनेम्स होते हैं उनकी बात करूँ तो कोलकाता को आपका city of joy, city of palaces, cultural capital of India, gateway of eastern India, उसके बाद हेवन ऑफ द एजेड, ये आपका बोला जाता है कोलकाता सिटी को। नेक्स्ट आपका मालदा सिटी की बात करूं तो ये आपका मैंगो सिटी के नाम से फेमस है, और उसके बाद पुरुलिया, ये आपका मनमन सिटी के नाम से फेमस है। सिलगुड़ी की बात करूंगा तो सिलगुड़ी में आपका गेटवे टू दी डुअर्स है, और उसके साथ साथ सिटी ऑफ हॉस्पिटैलिटी भी बोला जाता है किसको, सिलगुड़ी को। वेस्ट बंगाल के स्टेट सिंबल की अगर मैं बात करूं, एनिमल, बर्ड और ट्री आपको यहाँ पर दिए गए हैं। अगर मैं एनिमल की बात करूं तो फिशिंग कैट, जिसे आप प्रायनलिस, प्रायनल, ठीक है, आप देख लेंगे, ठीक है। अगर मैं बर्ड की बात करूं तो वाइट थ्रोटेड किंगफिशर यहाँ की क्या है, बर्ड स्टेट सिंबल रखती है। ट्री की बात करूंगा तो चातिम ट्री। फ्लावर की बात करूंगा तो नाइट फ्लावरिंग जैस्मीन आपका यहाँ पर स्टेट सिंबल अपना रखता है। देखिए वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आपके लिए एग्जाम के तौर पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अलग अलग एग्जाम में अलग अलग तरीके से आपसे कोई सेंचुरी दे दी जाती है और पूछ लिया जाता है कि भाई ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है आपके निम्नलिखित दिए गए ऑप्शन में से कौन से स्टेट से बिलोंग करती है। तो देखिए ये आपकी कुछ यहाँ पर मैंने आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज प्रोवाइड कराई हैं, जैसे आपकी Vallabhpur W S W L S यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उसके आपके पास ये आपको यहाँ पर दिए गए हैं। ये है आपकी विभूति भूषण, उसके बाद बक्सा है आपका, चपरामरी है, देन आपका चंदामनी है, देन आपका हलीदा आइलैंड है, जोरी पोखरी है। ये आपके कुछ आइलैंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं जो कि इंपॉर्टेंट अपनी सिग्निफिकेंस इस स्टेट में रखते हैं।
बर्ड सेंचुरीज़ की बात करूंगा तो ये आपकी कुछ बर्ड सेंचुरीज़ आपको दी गई हैं, जैसे आपकी रायगंज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। उसके बाद बर्ड सेंचुरी के अंदर आपका एक और आता है, ये है आपका क्या, थसराना। उसके बाद ये है आपका चिंतामोनी कर बर्ड सेंचुरी। तो याद रखेंगे ये आपकी क्या है, बर्ड सेंचुरीज हैं इस स्टेट के अंदर। एयरपोर्ट्स की बात करूं तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट है आपका कहाँ पर, कोलकाता के अंदर। स्टेडियम आपका ईडन गार्डन स्टेडियम है जो कि क्रिकेट से रिलेटेड है, कोलकाता में ये आपका है। और उसके बाद सिलीगुड़ी में है आपका कौन सा, कंचनजंगा स्टेडियम। पावर प्लांट्स की बात करूं तो देखिए अगेन आपका अलग अलग एग्जाम में पावर प्लांट्स की सिचुएशन पूछ ली जाती है कि बताइए भाई कौन से स्टेट से बिलोंग करता है। तो ये आपको यहाँ पर लिस्ट दी गई है कि कौन से स्टेट में, आई मीन वेस्ट बंगाल में निम्नलिखित में से आपके सारे पावर प्लांट्स यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे कि क्या आपका है Bakreshwar thermal power station, that आपका है Sagar Dighi thermal power station, Bandel thermal power station, Durgapur thermal power station, then ये आपके दुर्गापुर है, Farakka super thermal power station है, देन आपका कोलाघाट थर्मल पावर स्टेशन है। ये कुछ पावर प्लांट्स हैं, तो याद रखने हैं। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। और उसके साथ अगर आप इसको वीडियो को लाइक कर देंगे ना तो ये आपकी प्लेलिस्ट में जाकर सेव हो जाएंगे, तो आप अगर एग्जाम से पहले इसको एक बार देख कर चले जाइएगा। टेम्पल्स की बात करें तो आपका दक्षिणेश्वर काली टेम्पल है आपका कोलकाता के अंदर, और बेलूर मठ बेलूर है ये आपका, ये भी आपका कहाँ पर है, कोलकाता के अंदर है। डैम्स की बात करूँ तो अलग अलग एग्जाम में डैम्स पूछ लिए जाते हैं। कसाई के अंदर है आपका क्या, कंगसाबती कुमारी डैम। उसके बाद रिवर्स की बात करूंगा कि भाई कौन सी सिटी कौन सी रिवर के उस पर किनारे पर बसती है, तो जो कोलकाता सिटी है ना वो आपकी हुगली नगर के किनारे पर बसी हुई है, ये आपको पता होना चाहिए। नेशनल बाउंड्री किस किस के साथ शेयर करता है वेस्ट बंगाल, तो ये आपका सिक्किम, झारखंड, बिहार और उड़ीसा के साथ स्टेट बाउंड्री अपनी शेयर करता है कौन, वेस्ट बंगाल। डांस की बात करूं तो Chhau dance rare form of mask dance है ये आपका, टूसू है। उसके बाद आपका बहादुरिया सैला है, देन आपका झूमर है, देन आपका ये अशारिया झूमर है, रईबेंस, गाम्भीरिया, नाकनी, डोमनी, चाव। तो देखिए I am sorry pronunciation के लिए प्लीज़ मुझे माफ़ करें, ये मतलब आप देख लेंगे, ठीक है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बस मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, don't get hurt about it, ठीक है। I am sorry अगर मेरी प्रोनाउंसिएशन इतनी गंदी हो। अगर मैं फेयर्स एंड फेस्टिवल स्टेट से रिलेटेड बात करूंगा तो देखिए दुर्गा पूजा, ईद, दिवाली ये तो फेमस है ही यहाँ पर। देन उसके साथ साथ आपका रसा जत्रा, नवाना, क्रिसमस, सरस्वती पूजा होती है, वसंत उत्सव होता है, होली एंड चरक होता है, और कुछ और भी सारे हैं जिसके अंदर आपका गंगा सागर को भी इंक्लूड किया जाता है। नेचुरल रिसोर्स की अगर मैं बात करता हूँ आपसे इस स्टेट की, तो देखिए पहले से ही बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस रही है आपकी वेस्ट बंगाल की। थर्ड आया ऐसा एक देश में आपका स्टेट जहाँ पर आपका मिनरल प्रोडक्शन आपका होता है, तीसरे नंबर पर ये आता है, थर्ड पर आता है। स्टेट कंट्रीब्यूट करता है अपना वन फिफ्थ जहाँ पर टोटल प्रोडक्शन होता है आपका मिनरल्स में कंट्री के अंदर। तो यहाँ पर आता है कि इसमें वन फिफ्थ जो पूरे भारत में आपका टोटल प्रोडक्शन होता है ना मिनरल्स का, उसमें ये आपका सिर्फ वन फिफ्थ पूरे भारत का प्रोवाइड करता है।
नेचुरल रिसोर्स की अगर मैं बात करूंगा तो कोल यहाँ पर आपका 99% परसेंट of the minerals extract किए जाते हैं वेस्ट बंगाल में, जहाँ पर आपका fire clay, china clay, limestone, copper, iron, wolfram, manganese and dolomite, इस तरीके के मिनरल आपके यहाँ पर स्मॉल क्वांटिटीज़ में पाए जाते हैं। लेकिन निन्यानवे प्रतिशत जो यहाँ पर मिनरल पाया जाता है ना, वो पाया जाता है आपका कोल। नेचुरल रिसोर्सेज के अंदर ही यहाँ पर आपकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी पॉसिबिलिटीज़ हैं जहाँ पर आप ऑब्टेन कर पाएंगे मिनरल ऑयल को, नेचुरल गैस को इन द एरियाज जहाँ पर आप बे और बंगाल के किनारे की बात करते हैं। पूर्वा मेदिनीपुर और Sundarban, south 24 Parganas and north Bengal plains के अंदर भी आपकी इन तरीके की चीज़ों को ऑब्टेन करने की पॉसिबिलिटीज़ पाई गई हैं। रिवर्स की बात करूंगा तो देखिए भागीरथी यहाँ से होकर गुजरती है, मयूर मयूराक्षी आपकी यहाँ से होकर गुजरती है, दामोदर, कौंगबती, तीस्ता, तोशा, जलधाका, महानंदा, ये आपकी कुछ रिवर्स हैं जो कि इस स्टेट से आपकी बिलोंग करती हैं। माउंटेन्स की बात करूं तो कुछ माउंटेन्स हैं, उनकी हाईएस्ट पीक कौन कौन सी हैं ये भी आपको देखना है। तो ये है आपकी पहली सिंगलीला रिज, इसकी जो हाईएस्ट पीक है वो आपकी सैनकफू। देन आपकी दार्जिलिंग है, that is come that comes into the range of Kurseong range, इसकी जो हाईएस्ट आपकी पीक है वो है टाइगर हिल। देन आपकी है सिंचुला रेंज, जिसकी आपकी जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है, सिंचुली। देन चोला रेंज है जिसमें आपकी हाईएस्ट जो पीक है वो है दियोलो हिल। लेक्स आपको वेस्ट बंगाल के अंदर अगर बोली जाए तो ये है आपकी एक मिरिक रेट, सुमेन सुमेंदु लेक है, रासिक बील है, सागर दिघी है, ये आपकी कुछ लेक्स हैं जो कि वेस्ट बंगाल में आपकी आती हैं। फेमस पर्सनालिटीज़ के बगैर में आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले आपको नाम लेना होगा रविंद्रनाथ टैगोर का, जिन्हें नोबेल प्राइज़ मिला था कब, 1913 में। ये आपके इसी स्टेट से बिलोंग करते हैं। देन आपके बंकिम चंद्र चटर्जी आते हैं, स्वामी विवेकानंद भी आपके वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं, अमित घोष एंड देन आपका झुम्पा लहिरी, ये भी आपके इसी स्टेट से आते हैं। अमर्त्य सेन, जिन्हें अभी आपका नोबेल प्राइज़ अवार्ड मिला था इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में। सुष्मिता सेन मिस यूनिवर्स रही थी भारत की तरफ से पहली। प्रणब मुखर्जी हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी इसी स्टेट से आते हैं। और दादा हमारे सौरव गांगुली फॉर्मर भारतीय कप्तान, इवन ये आपके को ओनर भी हैं किसके, Atletico de Kolkata football club के। अगर मैं 2016 के सेंसस से आपसे बात करूं वेस्ट बंगाल से रिलेटेड जो फैक्ट्स हैं वो क्या क्या हैं, तो 2011 का सेंसस आपको बताता है कि वेस्ट बंगाल में जो टोटल पॉपुलेशन है वो कितनी है, 9.13 करोड़। सेक्स रेशियो आपका 950 है आउट ऑफ 1000 की अगर मैं बात करूंगा, और चाइल्ड सेक्स रेशियो की बात करेंगे तो ये आउट ऑफ 1000 आपका हो जाता है 956। लिटरेसी काफ़ी अच्छी खासी है, 76.26 प्रतिशत यहाँ पर लोग क्या है, पढ़े लिखे हैं। अब देखिए इंपॉर्टेंट आपका आता है जीआई टैग्स। जीआई टैग्स क्या होते हैं, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि स्टेट में काफ़ी फेमस होते हैं, तो उन्हें जीआई टैग्स का दर्जा दे दिया जाता है और हमारे एग्जाम में ये अपना काम बना लेते हैं। <laughs> ठीक है, तो देखिए दार्जिलिंग टी ये तो आसान है, आप पहचान जाएंगे। वर्ल्ड एंड लोगो इसका जीआई टैग इसे दिया गया है। शांति निकेतन लेदर गुड्स को आपका जीआई टैग दिया गया है। शांतिपुर साड़ी को दिया गया है। देन आपका ये धानी खाली सारी है, देन आपका जैंग गरीमुआ, ये मतलब देख लेंगे आप, ठीक है। बंग, बंग बेंगलोर रसगुल्ला है, तुलाई पांजी राइस है, गोविंद भोज राइस है। देन ये कुछ आपके जीआई टैग्स हैं, आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे और याद रखेंगे कि ये आपका वेस्ट बंगाल से आपके जीआई टैग्स रखने वाले वैल्यू रखते हैं। इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस की बात करूँगा तो देखिए बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस से रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि भाई इंडियन स्टैटिस्टिकल जो इंस्टीट्यूट है वो कहाँ पर है, तो वो आपका वेस्ट बंगाल में है। Indian association for cultivation of science ये आपका कहाँ पर है, वेस्ट बंगाल में है। Saha institute of nuclear physics भी यहाँ पर है। S N Bose national centre for basic science यहाँ पर है। Central research institute for jute and allied fibres भी आपका यहाँ पर आते हैं। तो इस तरीके के जो आपके इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस होते हैं ना, वो आपको एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो ये भी मैंने यहाँ पर आपको बताने की कोशिश करी। इंपॉर्टेंट है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, वो आपका वेस्ट बंगाल में आता है। बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, कई बार तो ये पूछा जा चुका है SSC के अंदर, ये भी आपका यहाँ पर है। Marine engineering and research institute भी आपका यहाँ पर है। एंड देन आपका central inland fisheries research institute भी आपका कहाँ पर आता है, वेस्ट बंगाल में आता है। अब देखिए कुछ आइलैंड जान लेते हैं जो कि आपके वेस्ट बंगाल के अंदर आते हैं। न्यू मोर आपका, उसके बाद आता है एक Ghoramara island, Henry island, Jambu Jambu Dweep island, Lochawa island, Nayachara island. तो देखिए I am sorry again pronunciation से अगर इशू हो रहा हो, नहीं बोले जा रहे हैं पहली बार में, तो एक बार आप देख लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे। ये कुछ इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं। अगर मैं एग्रीकल्चरल क्रॉप्स की बात करूंगा तो बूर, जूट, देखिए जूट की प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा यहाँ पर होती है, इंपॉर्टेंट है जूट, याद रखेंगे। उसके बाद maize, wheat, potato, mustard, rice, jute, pearl, sugar cane, oil seeds, cardamom, ginger, cinchona, ज्वार, मसकल्ला, ये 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 सारे ना आपके क्या हैं, ये एग्रीकल्चर क्रॉप्स हैं जो कि आपके इस स्टेट से रिलेट रखते हैं। अब देखिए बीचेस की भी जान लेते हैं, काफ़ी अच्छे खासे बीचेस भी हैं। दीघा है आपका, शंकरपुर है, बेखाली है, ताजपुर एंड मंद्रामनी है। तो ये आपके कुछ बीचेस हैं जो कि वेस्ट बंगाल स्टेट के अंदर आपके आते हैं। तो देखिए थोड़ा तेज़ मैंने किया, I am sorry for that, but देखिए कोशिश कीजिए जब भी आप एग्जाम से पहले जाएँ ना एग्जाम देने, तो इसको देख कर चले जाएँ। ये छोटी छोटी चीज़ें आपकी काम बना देती हैं। अगर आपको सेशन पसंद आया तो please do like it, share करें वीडियो को और SBSCRIBE करें चैनल को। Telegram और Instagram दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। कोई भी डाउट आपको अगर होता है तो आप मेरी Instagram प्रोफाइल Robin Sharma 199 पर जाकर आप मुझे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। मैं ट्राई करूँगा कि मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई करता रहूँ। देखिए Unacademy के प्रोफाइल पर आपके काफ़ी सारे बैचेज आते रहते हैं, जैसे कि आपका cgl prelims, mains, उसके साथ साथ मॉक टेस्ट की काफ़ी ज़्यादा सीरीज़ आपकी वहाँ पर चलती रहती हैं, C P O, M T S, C H S L, steno, तो ये सभी इवन जे ई के बैचेस भी आपको वहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो 10% का आपको डिस्काउंट मिलेगा अगर आप SSCYT का कोड यूज़ करते हैं। इवन शायद अगर ज़्यादा टाइम के लिए लेते हैं तो और भी ज़्यादा परसेंटेज आपको डिस्काउंट मिलता है। तो ये था हमारा इंपॉर्टेंट सेशन। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ do like it. मैं नेक्स्ट पार्ट में आपसे मिलूंगा। अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye, thank you.